कि जिस देश की पहचान ही भगवान राम के नाम से है, जो ayodhya में पैदा हुए, आज उनके मंदिर पर इतनी शर्मनाक स्थिति है कि ऊपर गुंबद बने हुए हैं और सारी तारें, सारी जो बैरिकेड्स थे तोड़कर, किसी के जख्म आ रहा है, किसी के खून आ रहा है, तोड़कर वो अंदर घुसे और टूटने में कहीं मूर्ति निकल रही है, जो ईंट निकली है उस पर ओम बना हुआ है, किसी ईंट पर राम लिखा हुआ है।
ये आपने अपनी आंखों से देखा।
आंखों से देखा मैंने, अपनी आंखों से।
22 जनवरी को ayodhya में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी और इसके साथ ही एक ऐसे युग का शुरुआत होगी जो कि एक सपना, अगर एक हम राम भक्त की बात करें या एक आम भारतीय की बात करें, एक हिंदू समाज की बात करें, उनके लिए सपना था। लेकिन इससे पहले थोड़ा हिस्ट्री खंगालनी बहुत जरूरी है। 6 दिसंबर 1992 को ayodhya में जब विवादित ढांचा गिरा गया तो लाखों की संख्या में कार सेवक वहां मौजूद थे। एल के आडवाणी की वो रथ यात्रा सभी को याद है। आज हम एक ऐसे शख्स से आपको मिलवाएंगे जो ना केवल उस विवादित ढांचे को गिराए जाने के समय वहां मौजूद था, बल्कि उस इंसान ने एल के आडवाणी की बात करें, उमा भारती की बात करें, बीजेपी के बड़े लीडर्स की बात करें, उनके केस लड़े ayodhya से मुताबिक, लिब्राहन कमीशन में 14 साल तक उन्होंने अगुवाई की और एक आम कार सेवक की तरह वो वहां मौजूद थे जब उनके आंखों के सामने वो विवादित ढांचा गिराया जा रहा था। मैं बात कर रहा हूं बीजेपी के दो बार के सांसद चंडीगढ़ से सत्यपाल जैन की, एडिशनल सॉलिसिटर जनरल भी हैं, बीजेपी के वकील भी रहे और एक कार सेवक भी हैं। आज मैं उनसे एक तीनों नाते हम बात करेंगे। जैन साहब, जब मैं आपसे कह रहा हूं कि सत्यपाल जैन सांसद, बीजेपी के बड़े से बड़े आपने नेता के वकील लड़े, एक कार सेवक के रूप में आज से आप शुरुआत करूंगा, वो सीन आपको आज याद आ रहा है? 6 दिसंबर 1992 का जैन खड़े हैं, लाखों कार सेवक खड़े हैं, आडवाणी खड़े हैं, ढांचा ढाया जा रहा है।
हाँ, मेरे को सारी सीन मेरी आंखों के सामने जैसे कोई फिल्म देखी होती है वैसे घूम रहा है। हम दूसरी कार सेवा में 5 दिसंबर को सुबह एक बस में चंडीगढ़ से कोई 40-50 लोग पहुंच गए थे। हम उस दिन माथा टेकने मंदिर में गए। जब हम मंदिर में माथा टेकने गए, ऊपर गुंबद बने हुए थे, नीचे भगवान राम की मूर्तियां थी, हमने माथा टेका। तो मेरा एक भारतीय होने के नाते खून खौल रहा था कि जिस देश की पहचान ही भगवान राम के नाम से है, जो ayodhya में पैदा हुए, आज उनके मंदिर पर इतनी शर्मनाक स्थिति है कि ऊपर गुंबद बने हुए हैं, लोग इसको मस्जिद क्लेम कर रहे हैं, कोई वहां नमाज नहीं होती थी, कोई मुसलमानों का कार्यक्रम वहां नहीं होता था। तो मन को एक खून खौल रहा था कि ये देश हमारा है, क्या है ये। लेकिन जो ढांचा था उस समय वो था उसके मुताबिक। तो 5 तारीख को हम माथा टेका, हम घूमे, सीता रसोई, जो जो वहां के बा-, बड़े बाकी मंदिर थे हमने सारे विजिट किए।
एक बात आपको रोकूंगा, क्या उस समय आप बेशक एक एक्टिविस्ट थे, सब कुछ थे, परिवार ने रोका नहीं अगर भाई वहां इतना कुछ हो जाएगा? एज ए इंसान तो इंसान होता है, परिवार होता है, पत्नी, बच्चे या माताएं, आपका मैं भावुक भी देख रहा हूँ, आपकी आंखों में आज मैं पानी भी देख रहा हूँ।
देखिए, मैं जब भी इस मामले में गया, चाहे वो जम्मू कश्मीर में हम श्रीनगर यात्रा में मुरली मनोहर जोशी जी के साथ गए थे, मेरे माता पिता ने, मेरी धर्मपत्नी ने और मेरे बेटे ने, मेरे परिवार ने कभी मुझे इस मामले के लिए नहीं रोका। ये सबको मालूम था कि हम जा रहे हैं, हो सकता है शायद लौट भी ना पाए, लेकिन तब भी मेरे परिवार ने, मेरी धर्मपत्नी ने एक बार मेरे को नहीं कहा, मेरे बेटे ने एक बार नहीं कहा कि नहीं पापा कोई दिक्कत नहीं। मेरे पिता को एक बार इमरजेंसी में किसी ने कहा था कि आपका बेटा हो सकता है जेल में ही सरकार मार दे या कुछ और कर दे, तो उन्होंने कहा मुझे कोई अफसोस नहीं, मेरे चार बेटे हैं, अगर देश के काम एक बेटा आ भी गया तो मेरे को संतोष होगा, माफी मांग के नहीं आएगा। ये मेरे बाप पिताजी ने उस समय कहा था। तो जो मैं आपको बता रहा था कि हमने वो देखा। उसके बाद छह तारीख को सुबह कार सेवा शुरू होनी थी। पांच तारीख की रात को जो मंदिर निर्माण समिति थी जिसमें साधु संत ज्यादा थे, उनने निर्णय किया, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग था और सुप्रीम कोर्ट में कल्याण सिंह जी ने एफिडेविट फाइल किया था कि हम ये ढांचे की सुरक्षा करेंगे, तो कैसे कार सेवा की जाए। तो उस कार सेवा के लिए उन्होंने निर्णय किया कि सारे कार सेवक जो लगभग पांच लाख के करीब वहां पहुंच चुके थे, तो वो सारे कार सेवक सरयू नदी पर जाएंगे, स्नान करके रेते की मुट्ठी उठाएंगे और रेते की मुट्ठी उठाकर जो ढांचे के सामने एक बहुत बड़ा गड्ढा था उसमें फेंकेंगे और वो कार सेवा मान ली जाएगी। लेकिन लोग इसके लिए सहमत नहीं थे। एक डिस्ट्रिक्ट जज थे मिस्टर पांडे, जिनकी सुप्रीम कोर्ट ने ड्यूटी लगाई थी कि वो वहां पर रहेंगे और वो देखेंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसकी पालना हो रही है कि नहीं हो रही है। ग्यारह बजे के तक जहां कार सेवा शुरू होनी थी, वो जो मिस्टर पांडे डिस्ट्रिक्ट जज थे, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को ग्यारह बजे रिपोर्ट भेजी कि अक्षर से पालन हो रहा है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का, कोई वायलेशन नहीं हो रही है। अचानक भीड़ में से लोग निकले और सारी तारें, सारी जो बैरिकेड्स थे तोड़कर, किसी के जख्म आ रहा है, किसी के खून आ रहा है, तोड़कर वो अंदर घुसे। और मैं ढांचे से लगभग दो ढाई सौ तीन सौ मीटर दूर एक मिट्टी का बहुत बड़ा गड्ढा था जहां हम खड़े हो गए थे और हमारे बाईं तरफ मंच था, जो एक भवन था, उसकी छत को ही मंच बनाया हुआ था, तो हम वहां से सारा वो देख रहे थे। तो कार सेवकों का जो समूह था, एक धारा प्रवाह थी, जैसे एक तूफान आया होता है, एक उबाल आया होता लोगों के अंदर, सब सारी सुरक्षा तोड़कर लोग अंदर घुस गए और लोगों ने उसको तोड़ना शुरू किया और चढ़ गए लोग ऊपर। हमने अपनी आंखों से देखा कि लोग जो गुलाई में थे गुंबद, टिकना वहां संभव नहीं था, लोग फिसलते थे, तो जो लोग साथ गए हुए थे वो उनको पकड़ लेते थे, कईयों के चोट भी लगी, कईयों को अस्पताल भी ले जाया गया, तो उन्होंने तोड़ना शुरू किया।
तो रोकने की कोशिश नहीं की क्योंकि ये था कि नहीं कार सेवा करने गिराना नहीं है। आप कह रहे हैं कि ये प्री प्लान नहीं था, लेकिन
मंच से मंच से जितने भी नेता थे, चाहे आडवाणी जी, चाहे मुरली मनोहर जोशी जी, माननीय सुदर्शन जी, राजमाता विजय राजा सिंधिया, उमा भारती, आचार्य धर्मेंद्र, साध्वी रिताम्बरा, ये सब मंच पर मौजूद थे। ये सब अपील कर रहे थे कि इसको मत गिराइए, आज ये हमारे एजेंडे में नहीं है गिराना, हम चाहते हैं कानून के अनुसार इसका वो मंच से कहा गया।
हम्म। ये मंच से कहा गया, लेकिन ये था कि कोई भड़काऊ भाषण या आज आपने कहा कि खून खोल रहा था, क्या इस तरह के भाषण भी थे वहां?
ये भाषण नहीं थे मंच से। मंच से तो माननीय शेषाद्री जी जो आरएसएस के बहुत वरिष्ठ उस समय कार्यकर्ता थे, वो कर्नाटक से थे, तो कई भाषाएं वो जानते थे, तो उन्होंने अपनी कन्नड़ की भाषा में जो जो भाषाएं जानते थे सब में अपील की, लोग उतराएं, किसी ने सुना नहीं, सब लोग सुनने से इनकार कर रहे थे।
हम्म।
तो जब तोड़ने लगे तो जो समझदार कुछ लोग थे उन्होंने तुरंत भगवान राम की, रामलला की जो मूर्तियां थी वो वहां से निकाल के सुरक्षित स्थान पर ले गए। हमने देखा कि लोग तोड़ रहे हैं, टूट नहीं रहा है। तो बीच में कुछ लोग जो टेक्निकल थे, नहीं कोई भगदड़ नहीं थी, भगदड़ थी हलचल, भगदड़ नहीं थी, हलचल थी।
तो पूरा भगदड़ का माहौल कुछ ऐसा था या कुछ नहीं? हलचल। हाँ।
लोग ढांचे की तरफ जा रहे थे, जो टूट रहा है कोई ईंट उठा के ला रहा है, कोई कोई उसका कंक्रीट का टुकड़ा उठा के ला रहा है, और टूटने में कहीं मूर्ति निकल रही है, जो ईंट निकली है उस पर ओम बना हुआ है, किसी ईंट पर राम लिखा हुआ है।
ये आपने अपनी आंखों से देखा?
आंखों से देखा मैंने, अपनी आंखों से। एक उस समय एक ऑनर बन गया था कि वहां प्रसाद में कौन लेके आया, वो दिखाइए मेरे पास ईंट है, वो कहता था देखो मैं त्रिशूल निकली अंदर से, मैं वो लेके आया हूं।
हम्म।
प्राइड था, भगदड़ नहीं थी, जोश के अंदर लोगों में जोश था कि आज इसको छोड़ना नहीं है। तो जब वो ढांचा नहीं गिर रहा, बहुत मजबूत था, तो जो लोग टेक्निकल थे, फवाड़ा लेकर आए, कसी लेकर आए, हथौड़े लेकर आए, तो आखिर में किसी ने कहा कि देखो ऊपर से ढांचा तोड़ोगे तो मुश्किल आएगी क्योंकि स्लिपरी है, लोग गिर रहे हैं नीचे। तो फिर उन्होंने दीवारों में से ईंटें निकालनी शुरू की। तो जब एक नीचे से एक दीवार, दूसरी दीवार बीच में से खोखली हो गई तो वो ढांचा नीचे गिरा। दो बजे के करीब जहां मैं खड़ा था उसमें जो बाईं तरफ वाला ढांचा था वो गिरा। फिर लोगों ने एकदम सारे कार सेवक और दाएं तरफ वाले गुंबद पे गए, लगभग चार बजे के करीब जाकर वो नीचे गिरा, और फिर लगभग पांच साढ़े पांच के बाद जो बीच वाला था वो नीचे गिरा।
वो गिरा।
उस समय का जो उत्साह था, जो खुशी का वातावरण था, वो देखने वाला था।
पर जो आप कह रहे हैं कि अगर नहीं प्री प्लान था तो ये जो फावड़े हैं, कसी हैं, ये वहां से अरेंज किया गया उस दौरान?
मुझे लगता है कि कुछ लोग जो बहुत ज्यादा अपमानित महसूस कर रहे थे इस ढांचे से, और उनको लग गया कि भी आज कलंक अगर हमने नहीं हटाया ये तो ये फिर नहीं हट पाएगा, उन लोगों का मत ये था। तो उन्होंने सारी व्यवस्था उसकी पहले से की हुई थी और प्लान वे में मैं बिल्कुल कह सकता हूं, एविडेंस में कहीं नहीं आया, लेकिन ऐसा कोई भी काम बिना योजना के नहीं होता। तो जो कार सेवक राम भक्त इस बार पर डिटरमिन्ड थे कि या करो या मरो, अगर आज नहीं होगा तो फिर बहुत मुश्किल से होगा, उन्होंने किसी की नहीं सुनी और उन्होंने वो ढांचा गिराया। जब ढांचा गिर रहा था तो मंच से हनुमान चालीसा का पाठ हो रहा था, आचार्य धर्मेंद्र अपने भाषण दे रहे थे और छह बजे तक जब गिरा तो उस समय तक गिरते समय आके स्पीकर्स कम होने शुरू हो गए, कम पड़ रहे थे, लोग बोल रहे थे। फिर नेता आपस में विचार विमर्श करने लगे, अब क्या होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में कल्याण सिंह जी ने हल्फिया बयान दिया था कि भी मैं इस ढांचे की सुरक्षा करूंगा, सुरक्षा हुई नहीं।
सुरक्षा करूंगा।
तो पांच बजे उन्होंने पांच साढ़े पांच के करीब जो लोग बोल सकते थे उस इशू पर माइक से उनके नाम अनाउंस किए। साक्षी जी महाराज मंच पर संचालन कर रहे थे, उसमें मेरा भी नाम अनाउंस हुआ और मैं जाके मंच पर गया, लेकिन बोलने का नंबर मेरा नहीं आया क्योंकि एकदम से तेजी से डेवलपमेंट हुई।
तो वहां पर राजनेता कौन कौन थे? क्योंकि आडवाणी जी का तो
मंच पर थे आडवाणी जी, डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी जी, कल्याण सिंह, कल्याण सिंह नहीं थे, उमा भारती, माननीय सुदर्शन जी, राजमाता विजय राजा सिंधिया, माननीय अपने शेषाद्री जी जो संघ के बहुत बड़े उस समय अधिकारी थे, और ये लोग सारे मंच पर मौजूद थे। साक्षी जी महाराज जो बाद में मेरे साथ एमपी रहे लोकसभा में, वो मंच संचालन कर रहे थे। साध्वी रितांबरा, आचार्य धर्मेंद्र।
तो उस समय मोदी जी कहाँ पे थे, या उनको आना था, या मोदी जी का क्या उस समय रोल?
नहीं, उस समय उस मौके पर मोदी जी नहीं थे, ayodhya स्टेज पर भी नहीं थे और सामने भी वहां नजर नहीं आए, और उन्होंने कभी कहा भी नहीं कि मैं वहां पर था।
हम्म।
वो शायद योजना के मुताबिक पीछे जो भी उनका रोल था वो कर रहे होंगे, लेकिन उसके अंदर उनका कोई रोल नहीं था, ऐसा जो मेरी जानकारी में है।
कर रहे हैं,
तो ढांचा जब गिरा तो आडवाणी जी ने तुरंत कल्याण सिंह जी को निवेदन किया कि भी आप त्यागपत्र दे दें, क्योंकि आपने जो सुप्रीम कोर्ट को आश्वासन दिया था वो नहीं हुआ, तो रिजाइन कर दें।
फोन किया,
जब ढांचा तीसरा भी गिर गया तो लोग बड़े खुश थे। तो साक्षी जी महाराज ने मंच से घोषणा की, वो शब्द अभी भी मेरी कानों में गूंज रहे हैं। उन्होंने कहा, देखो कार सेवकों, हमें पता लगा है कि केंद्र सरकार, S B Chavan home minister थे, नरसिम्हा राव जी प्राइम मिनिस्टर थे उस समय, कि उसने आदेश दिया है कि सेना भेज रहे हैं, तो आप सारे कार सेवक मंदिर के आसपास की जितनी सड़कें हैं सब पर जम जाओ, सब पर बैठ जाओ, लेट जाओ, ताकि आर्मी यहां ना पहुंच सके। क्योंकि उस दौरान वो मलबा हटाकर वहां मंच बनाना था, एक स्टेज बना के, और भगवान राम की मूर्तियां वहां रखनी थी। तो उन्होंने सारा ये काम किया, तुरंत शुरू हुआ काम, सफाई हुई मलबे की, हटाया गया और वहां स्टेज बनाकर उस पर मूर्तियां रखी गई और उसका कपड़ा लाकर जो शिफ्ट, मेक शिफ्ट अरेंजमेंट जो बहुत लंबे अरसे तक जारी रहा, वो वहां बनाया गया, बनाया गया।
वो जो टेंट जो जी,
और फिर सारी रात लोग स्वयंसेवक वहां पर रहे। सुबह जाकर फिर लोग जब कर्फ्यू लग गया सारी यूपी में, तब फिर कार सेवकों ने धीरे धीरे जाना शुरू किया। लेकिन तब तक मंदिर बन चुका था और मिलिट्री आने के बाद पुलिस आई, बाद में उन्होंने किया। कोई अच्छी बात यह थी कि कोई दंगा नहीं हुआ, कोई झगड़ा नहीं हुआ, क्योंकि कार सेवकों का जो पर्पस था वो सर्व हो गया, ढांचा टूट गया और ढांचा टूटने के बाद भगवान राम की मूर्तियां वहां स्थापित कर दी गई।
उसके बाद लिब्राहन कमीशन बैठाया गया। लिब्राहन कमीशन, एक मेंबर लिब्राहन कमीशन सेटअप किया गया। एल के आडवाणी हों, उमा भारती हों, तमाम जो दूसरे बीजेपी के बड़े नेता हों, खासकर एल के आडवाणी का जिक्र इसलिए है कि उनका मेन आह्वान और वो वहां पर मौजूद थे, आप वहां पर थे। लिब्राहन कमीशन में आपने एक बात कही कि इनके खिलाफ डायरेक्ट एविडेंस है ही नहीं, तो ये कैसे हुआ? क्योंकि सरकार भी कांग्रेस की थी और, अ, कमीशन का ये कहना था कि ये सब कुछ हुआ क्योंकि वहां पर बड़े-बड़े लीडर मौजूद थे। तो आपने चौदह साल वो केस लड़ा,
देखिए, जो वहां का सीन था वो मेरी अपनी आंखों से देखा हुआ था, मैंने सब चीज अपनी आंखों के सामने देखी थी। कार सेवा शुरू होने से लेके अंत तक, अंत तक आडवाणी जी और ये सारे नेता मंच पर थे, मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। इनमें से कोई भी उस ढांचे के पास उस दिन नहीं जा पाया क्योंकि भीड़ जाने नहीं दे रही थी। भीड़ का मन था तोड़ने का, ये रोक रहे थे, किसी को वहां जाने नहीं दिया। कोई एविडेंस नहीं था कि इन लोगों ने वहां जाकर लोगों को उकसाया। कोई स्टेज से भाषण ऐसा नहीं था कि लोगों को प्रवोक कर रहे हैं कि आप इसको तोड़िए। सिर्फ एक बात कही जा रही थी कि 6 दिसंबर से पहले एक दिन जो वहां पर, अ, राम मंदिर समिति की बैठक हुई, उस बैठक के अंदर यह निर्णय लिया गया कि इसको तोड़ना है। जबकि राम मंदिर समिति का निर्णय जो रिकॉर्ड पे आया वो ये था कि हमने इस कार सेवकों से ये कहा है कि आप रेते की मुट्ठी लेकर आकर वहां पर चढ़ा दें। कोई एविडेंस इनके खिलाफ नहीं था। हाँ, एक बात जो बिल्कुल स्पष्ट थी, कल्याण सिंह जी ने बार बार कही और लिब्राहन कमीशन के सामने भी कही कि मैंने ये आदेश दे दिया था, फाइल पर मेरा आदेश है कि जो मर्जी स्थिति हो जाए फायरिंग नहीं करनी है, कोई फायरिंग नहीं होगी। और मुझे फख्र है उस नेता पर, उन्होंने लिब्राहन कमीशन में कहा कि मैंने आदेश दिया था कि कोई फायरिंग नहीं होगी और अगर ये दोष है तो जो भी इसकी सजा है वो मैं लेने को तैयार हूं, कोई ऑफिसर का किसी का दोष नहीं है।
ये ऑन रिकॉर्ड कहा था।
ऑन रिकॉर्ड कहा उन्होंने, बयान दिया, उन्होंने कहा मैं जो भी सजा हो भुगतने को तैयार हूं। लिब्राहन कमीशन में कहा उन्होंने किसी ऑफिसर का दोष नहीं है फायरिंग ना करने का। लिब्राहन कमीशन में उनसे पूछा गया कि जब पांच लाख लोग आ गए थे, आपको लगा कि ढांचे की सुरक्षा नहीं हो सकती, तो आपने फायरिंग का ऑर्डर क्यों नहीं दिया? उन्होंने कहा नहीं, मैं फायरिंग का ऑर्डर नहीं दिया और ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
उसके बाद सर्वे हुआ, आर्कियोलॉजिकल ऑफ इंडिया का सर्वे हुआ, हम उसी पर बात करें क्योंकि काफी इस पर टिप्पणियां, काफी, अ, चर्चा, काफी डिबेट भी इस पर हो चुकी हैं। अ, आपने जब ये केस लड़ा, मुद्दा था कि वहां राम मंदिर है, वहां नहीं है, मूर्तियां निकली, ये तमाम या चीजें आप बता रहे वो निकली सर्वे में।
आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को भी ये कहा गया कि आप खुदाई करिए वहां और खुदाई करके आप ढूंढिए कि इसके नीचे क्या निकला है। तो जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट आई, लिब्राहन कमीशन की सुनवाई के दौरान ही रिपोर्ट आ गई थी, उसमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कहा कि हमने जितनी खुदाई की है नीचे से या मूर्तियां निकली हैं देवताओं, देवियों की, देवताओं की, कमल के फूल के निशान निकले हैं, हिंदू देवी देवताओं की फोटो वाली ईंटें पत्थर निकले हैं और कई जगह तो पिल्लर जो टूटे हुए थे, पहले जो मंदिर था उसके पिल्लर तोड़े, पिल्लरों पे देवताओं की फोटो बनी होती है, वो पिल्लर उसमें से निकले। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि हम इस कंक्लूजन पर पहुंचे हैं कि यहां पर पहले मंदिर था, उसको तोड़ा गया और जो मंदिर के अवशेष थे उनको नीचे दबाया गया और उसके ऊपर मस्जिद बनाई गई। इस मस्जिद में नमाज नहीं हुई, कभी नमाज नहीं अदा हुई। हिंदुस्तान के गृह मंत्री एस बी चौहान वहां पर विजिट करने गए, Ayodhya. तो पुलिस और लोग उनको ले गए मंदिर में, उन्होंने हाथ जोड़े, पूजा की, प्रसाद लिया, फूल चढ़ाए। उन्होंने कहा अच्छा आप मुझे मस्जिद में ले चलो। तो उन्होंने कहा कौन सी मस्जिद, कोई मस्जिद नहीं, यही है। बोले ये तो मंदिर है। तो बोला यही तो हम कह रहे हैं, कोई मस्जिद है ही नहीं, कोई नमाज कहीं अदा नहीं हो रही, क्योंकि इस्लाम के अनुसार जहां पर विवाद हो उसको मस्जिद नहीं माना जाता है, वहां नमाज नहीं अदा होती है। तो वो ढांचा मंदिर का ही था। और उसके बाद फिर लिब्राहन कमीशन में नरसिम्हा राव जी का बयान हुआ, मुलायम सिंह यादव का हुआ, लालू जी आए, कल्याण सिंह, विनय कटियार, ये सब लोग पेश हुए। और सब पेश होने के बाद सीबीआई के लॉयर थे, किसी चार्जशीट में कोई एविडेंस आडवाणी जी और इनके खिलाफ नहीं थी। अंत में वो केस चले क्रिमिनल बहुत देर तक। उमा भारती जी को, जोशी जी को, आडवाणी जी को नेक्स्ट डे गिरफ्तार किया गया, उनको जेल में रखा गया, उनके मुकदमे चले, सब में अल्टीमेटली जाकर वो बरी हुए।
बरी हुए। एक जब ये लिब्राहन कमीशन चल रहा था, आडवाणी जी और आप, जो हमें पता चला गाड़ी में बैठे थे जब वो जा रहे थे, एज ए वकील, वकील होता है ना, वकील अपनी तरफ से कुछ तथ्य बताता है अपने क्लाइंट को, जो, तो आपकी आडवाणी जी से बात क्या हुई और उन्होंने क्या जवाब दिया था आपको?
देखिए, जिस दिन लाल कृष्ण आडवाणी जी को एज ए गवाह समन किया था, इस दोषी के नाते समन नहीं किया था लिब्राहन कमीशन में। जिस दिन गवाही के लिए जाना था तो आडवाणी जी के रूम में, उस समय वो गृह मंत्री थे, एक बैठक हुई, उच्च स्तरीय बैठक हुई, उसमें आडवाणी जी थे, सुषमा स्वराज जी थी, अरुण जेटली थे, मैं था, शायद आहलूवालिया जी थे और एक दो वकील और थे। तो हमने बैठकर, डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी भी वहां थे, हमने मोटी मोटी स्ट्रेटजी तय की कि क्या स्ट्रेटजी बननी है। ये बैठक कोई लगभग नौ बजे शुरू हुई थी, दस बजे तक चली। ग्यारह बजे हमको लिब्राहन कमीशन जाना था। दस बजे सुषमा जी ने कहा कि देखो मैं वकील हूं, जो मर्जी बात हो जाए, अंत में वकील और जो क्लाइंट है उसकी पर्सनल गुफ्तगू भी होनी चाहिए, इसलिए अब हम सब चलें और आडवाणी जी और सतपाल जी को अकेला छोड़ दें तो कि ये डिस्कस कर लें इन्होंने क्या बात करनी है। तो जब वो सब चले गए, हमने केस डिस्कस किया, तो मुझे आडवाणी जी ने एक बात कही जो आज तक मेरे कानों में गूंजती है। उन्होंने कहा सतपाल जी, मैंने जिंदगी में कभी ना अदालत में कहीं और मैंने झूठ नहीं बोला है और मैं बिल्कुल कोई झूठ नहीं बोलना चाहता यहाँ। तो मैंने कहा देखो आडवाणी जी, मैं वकील हूं और सच बता रहा हूं, कई बार वकील केस में अपने क्लाइंट से झूठ भी बुलवाते हैं, कहते हैं, जैसे आपकी इलेक्शन पिटीशन है, मान लो आपने पैसे बांटे हैं, तो अगर आप गवाही में कह दो कि मैंने पैसे बांटे हैं तो आपका इलेक्शन तो गया ना। कई बार करवाते हैं, मेरे माफी चाहता हूं मैं अपने सभी लोगों से, किसी की भावनाएं आहत ना हूं, लेकिन इस केस में जो सारा मैंने हिस्ट्री पढ़ी है, आपको एक भी शब्द झूठ बोलने की जरूरत नहीं है। ये हमारा हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ केस है। बड़े खुश हुए वो। हम कार में बैठे, कार में बैठ के हम लिब्राहन कमीशन आए। रास्ते में मुझे याद है आडवाणी जी जब हम लिब्राहन कमीशन में जा रहे थे तो ये नॉर्थ एवेन्यू से निकलकर विज्ञान भवन में हमको आना था, रास्ते में ट्रैफिक बहुत रुका हुआ था। तो आडवाणी जी ने कहा, देखो सतपाल जी, मैं उनको बहुत मना करता हूँ कि मेरे आने जाने पर ये ट्रैफिक ना रुका करें, कितनी लोगों को दिक्कत होती है, लेकिन ये मानते नहीं है। तो मैंने कहा आडवाणी जी आपकी ये सुरक्षा का प्रश्न है, व्यक्तिगत तो प्रश्न कोई नहीं है। हम लिबरान कमीशन में आए, दस तारीखों पर अलग अलग आडवाणी जी का बयान हुआ, दस दिन अलग अलग दिनों पे। जब बयान देकर निकले आखिरी दिन, तो लिबरान कमीशन से विज्ञान भवन से हम निकले तो कार में आडवाणी जी थे, मैं था और उनके जो बहुत करीबी प्राइवेट सेक्रेटरी थे दीपक चोपड़ा, वो थे, एम्बेसडर कार में हम थे। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आडवाणी जी आपको दस दिन के बाद कैसा लगा? तो बोले सतपाल जी मुझे एक बात की खुशी है, बहुत खुशी है मुझे इस बात की कि मैंने एक भी बात झूठ नहीं बोली है, मैंने सच बोला है। और मैं इस बात पर मैंने कहा बिल्कुल आडवाणी जी, और इसके लिए मैं बहुत भरपूर आपकी प्रशंसा करता हूं। आज की राजनीति में बहुत कम लोग ऐसे हैं जो सच बोलते हों, और उनकी जो कमिटमेंट थी राम के प्रति, सारा इतिहास उन्होंने गवाही में अपने बयान में दिया। और मैं आज दावे से कह सकता हूं, उसमें जो मुस्लिम बोर्ड था उसके भी लॉयर थे, समाजवादी पार्टी के भी लोग थे, यूपी गवर्नमेंट उस समय मुलायम सिंह की थी, उनके भी वकील थे। जब हम दोपहर को मिलते थे तो सब उनकी एक स्वर से तारीफ करते थे। और आडवाणी जी जब गवाही देने आते थे सबको मिलते थे, सबसे बात करते थे आके, और सबसे मिलके हाथ जोड़कर प्रणाम करते थे। मैं समझता हूं कि ऐसे नेता कभी कभी देश को मिलते हैं।
अच्छा, इस कार सेवा से जो 6 दिसंबर की हुई, उससे पहले भी एक कार सेवा हुई थी, आप लोग भी गिरफ्तार हुए।
पहले जो 89 में कार सेवा हुई थी उसमें मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री थे। तो अक्टूबर 30 नवंबर 1 शायद वो उसकी तारीखें थी। सारे देश से कार सेवकों ने आना था। मुलायम सिंह की सरकार थी और सरकार ने सारी ट्रेनें बंद कर दी, सारी बसें बंद कर दी, सारी फ्लाइट्स बंद कर दी। तीन दिन ऐसा हो गया जैसे कर्फ्यू लगा हुआ है, कोई नहीं जा सकता था वहां। हम यहां रात को कालका मिल से निकले, कोई चालीस पचास के करीब लोग थे। तो जब हम टुंडला रेलवे स्टेशन पे पहुंचे आगरा से थोड़ी देर पहले, तो वहां सुबह पुलिस के लोग आए। उन्होंने कहा भी जो आपके यहाँ कार सेवक हैं, हमारा उनसे निवेदन है वो सारे कार सेवक अंडर अरेस्ट हैं, वो बाहर आ जाएं। तो हम लोग ट्रेन से बाहर आ गए। हमको बसों में बैठा के वो जिस जेल में लेके जाएं वहां पहले से जेल फुल, जिस जेल में लेके जाएं वो सारी जेलें फुल। सुबह नौ बजे के हम पकड़े हुए, रात को शाम को पांच बजे के करीब हमको आगरा जेल में लेकर गए। और आगरा जेल की हालत ऐसी थी जैसे वहां कुंभ का मेला हो रहा है, अंदर टेंट लगे हैं, ओवर क्राउडेड, और लोगों का रिस्पॉन्स इतना था, इतना लोगों का रिस्पॉन्स था। जेल के अंदर जाके वहां यूपी में लोग पूरी सब्जी वगैरह आलू की ज्यादा खाते हैं, भरी पड़ी टोकरे के टोकरे आए हुए। फिर किसी ने बाहर मैसेज दे दिया कि जो यहाँ लोग आए हैं, बहुत दूर से आए हैं, दो दो दिन से सफ़र करके आए हैं, उनके पास कपड़े नहीं है, अंडरवेयर पहनने के लिए, चेंज करने के लिए नहीं है। साहब मुझे याद है किस तरीके से बनाने की बनानों के पैकेट के पैकेट, अंडरवेयर के पैकेट के पैकेट जेल के अंदर आए। फ्री सब कुछ आ रहा था। और जेल में आमतौर पर, मैं तो इमरजेंसी में जेल में रहा हूं, बैरकें होती हैं, बैरक के बाहर कोई नहीं जाने देता, वहां तो बस एक गेट ही बनता बाहर का, सारी बैरकें अंदर खुली हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, टेंट लगा के लोगों को रखा हुआ था। और वहां हमारे एक बाद में सांसद बने, उनकी वो कवि थे, बाद में सांसद बने। शाम को वो रात को दिन छुपने के बाद वो कविताएं सुनाते थे, गाते थे गाना, सारी जेल वहां इकट्ठी होती थी। जेल का सारा स्टाफ वहां पर उनके लिए कोऑपरेट कर रहा था। खाना सरप्लस होता था, सरप्लस परांठे, पूरी, बाकी चीजें सारी वहां पर आ रही थी। इतना पब्लिक का रिस्पॉन्स था, मैंने अपनी जिंदगी में कहीं नहीं देखा।
यार साहब, लास्ट सवाल, अब फाइनली Ram mandir का जो सपना है वो ऑलमोस्ट पूरा ही हो गया है। किस तरह से देखते हैं कि एक वो दिन उन्नीस सौ बानवे का और एक अब अब बाईस जनवरी का दिन, मोदी सरकार का एक मैनिफेस्टो कह लीजिए, कहा था कि तीन सौ सत्तर की बात हो, Ram mandir की बात हो, आप तो खैर बीजेपी से जुड़े हुए हैं, लेकिन इस चीज को कैसे देखते हैं एक आम बीजेपी होने के नाते, एक आम भारतीय होने के नाते?
देखिए, मैं बीजेपी के नाते भी, भारतीय के नाते भी, एक मानव के नाते भी, भारतीय से भी ऊपर उठकर भगवान राम की की से पहचान है हिंदुस्तान की। राम नाम जपियो तुम ऐसे, भक्त प्रहलाद जपियो तिस चैसे, रचना राम रचाई, एक बिन से एक अक्षर माने। हर धार्मिक ग्रंथ में, गुरुबाणी में उसका नाम आता है, सब जगह आता है, पचास बार आता है। रचना राम रचाई, सारी रचना राम का आता है। फिर उसके मंदिर को हिंदुस्तान में ना बन सके, ये बहुत ही दुर्भाग्य की बात थी, समझ नहीं आती थी। हमने लिब्राहन कमीशन में कई नेताओं से मैंने सवाल पूछे और लोग भी पूछते थे कि आप अगर ये कहते हो कि भगवान राम ayodhya में नहीं पैदा हुए तो बताइए कहां पैदा हुए? आप आप बताइए ना, आप बताइए कहां पैदा हुए। कोई जवाब किसी के पास नहीं था। जब उन्नीस नाइनटीन एटी फोर में पालमपुर में बीजेपी की नेशनल एग्जीक्यूटिव की मीटिंग हुई थी, आडवाणी जी उस समय अध्यक्ष थे, जहां पर Ram mandir के लिए प्रस्ताव पास हुआ था। एटी नाइन की जब उसमें कार सेवा में मैं गया, बहुत कम मेरी आयु थी उस समय, पैंतीस सैंतीस साल की मेरी आयु थी, तो मन को लगता था कि भी यार ये कितना लंबा संघर्ष चलेगा। पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने मीर बाकी को भेजकर उसको तोड़ा था, तो ये हमारे आंखों के सामने हो भी पाएगा कि नहीं हो पाएगा। और वकील के नाते मैं देखता था कि हमारा केस हंड्रेड परसेंट प्रूफ है, सारी एविडेंस हमारी फेवर में है। उन्नीस सौ अड़तालीस में मुकदमा दायर हुआ, लेकिन कोई जज इसका निर्णय करने को तैयार नहीं, कोर्ट में कोई निर्णय करने को तैयार नहीं। सबको लगता था कि मैं पंगे में क्यों पड़ूं, डेटें पढ़ते रहो, चलते रहो, करते रहो आके, तो हमको लगता था कि नहीं होगा। फिर जब इलाहाबाद हाईकोर्ट में ये मामला आया और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने निर्णय दिया, तो फिर लगने लगा आशा की किरण कि अब शायद जल्दी निर्णय हो जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर आकर मैं समझता हूं कि नरेंद्र मोदी जी को, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को तो श्रेय जाता है, संघ को जाता है, इस बात का श्रेय जाता है कि उन्होंने इस मामले को अदालत के माध्यम से डिले नहीं होने दी, एक्सपेडाइट करवाया। जितने वकील थे सरकार के, जितने वकील थे पार्टी के, समय पर पहुंचते थे, समय पर बहस करते थे। हमारे, मैं नाम मेरे ध्यान नहीं आ रहा, तमिलनाडु के रामाकृष्णन या वकील जिनकी आयु शायद नब्बे बानवे के आसपास है, उन्होंने पूरा इसका बहस किया, सा-, साधु संत पेश हुए। और मैं श्री रंजन गोगोई जी वाले नेतृत्व वाले पांच जजों की बेंच को भी बधाई देता हूं, जिसमें जस्टिस नजीर भी शामिल थे, जिन्होंने पूरी सुनवाई की और सुनवाई करके समय पर निर्णय दिया। एक स्टेज ऐसी आ गई थी कि जस्टिस रंजन गोगोई की रिटायरमेंट को मुश्किल से महीना दो महीना बचा था, और जो इसके विरोध में लोग थे वकील, वो कोशिश कर रहे थे किसी ना किसी बहाने डेट पड़ जाए ताकि एक बार ये रिटायर हो जाएं, फिर नया बेंच बनेगा, फिर नए सिरे से बहस होगी। तो जजेस ने कोई डिले नहीं होने दिया और सर्वसम्मत निर्णय दिया। बहुत बड़ी बात है, हिंदुस्तान के इतिहास में पांच जजों का सर्वसम्मत निर्णय आया, उसको एक्सपेडाइट किया और फिर उसमें डिले नहीं होने दी। मैं उनको भी बधाई देना चाहता हूं और ये श्रेय नरेंद्र मोदी जी की सरकार को जाता है, जो जिन्होंने कानूनी प्रक्रिया से इसका हल करवाया। मुझे याद है जब इसके बारे में हम कहीं बात करते थे, वकीलों में, पढ़े लिखे लोगों में, तो अक्सर लोग हमको कहते थे कि जैन साहब ये क्यों आप आंदोलन के रास्ते पे जा रहे हो, क्यों नहीं कानूनी प्रक्रिया से आप इसको करवाते, और कानूनी प्रक्रिया से होगा तो सर्वमान्य होगा। तो उन्होंने एक सर्वमान्य कानूनी प्रक्रिया से करवाया। और आज जब मैं मंदिर निर्माण होते देख रहा हूं, मंदिर का मॉडल मेरे पास भी पहुंचाया गया वहां से, जो गोल्ड प्लेटेड है, ये वहां से भेजा गया है, मेरे पास यहाँ आया हुआ है ये, तो इतनी मन को खुशी होती है, लगता नहीं था कि इतना सरल है, लेकिन होए सोई जो राम रची राखा, जो भगवान की कृपा थी, उससे ये मंदिर का निर्माण हो गया है। और मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान का इस मंदिर के निर्माण से दुनिया भर में सर गर्व से ऊंचा हुआ है, लोगों में हमारा मान सम्मान बढ़ा है और एक ऐसा और आस्था का केंद्र बन गया है जो दुनिया भर के किसी देश से आएगा, जो आएगा उसके मन में इच्छा होगी कि एक बार मैं ayodhya में भगवान राम के दर्शन करके भी जाऊं। बहुत ही प्रसन्नता का विषय है ये, जो लंबा संघर्ष था, लंबे संघर्ष की मीठी जो प्रसाद मिला है, जो मीठा एक रस मिला है, वो भगवान राम के कारण ही हुआ है, सारा श्रेय उन्हीं को जाता है।
बिल्कुल, लेकिन आपसी सौहार्द बहुत जरूरी है, बना रहना चाहिए।
बिल्कुल बना रहेगा सौहार्द। वहां पर डिस्टर्बेंस सौहार्द में कभी भी नहीं थी। ये तो कुछ चुने हुए लोग थे जो इसका राजनीतिकरण कर रहे थे। जजों में एक जज मुसलमान थे, इलाहाबाद हाईकोर्ट में भी एक जज मुसलमान थे। हालांकि जज का कोई मुस्लिम हिंदू सिख नहीं होता है, जज जज होता है। उन्होंने पूरा निर्णय देख के किया और आज तो इतना बड़ा भव्य निर्माण हो रहा है और अभी चल रहा है, अभी इसकी कई मंजिलें बननी है और बहुत सारी वहां डेवलपमेंट्स होनी है। तो एक मैटर ऑफ प्राइड है, नेशनल प्राइड।
बहुत बहुत शुक्रिया जैन साहब।
Thank you.
तो ये थे सत्यपाल जैन, जिन्होंने वो विवादित ढांचे की जब बात करें वहां मौजूद थे, लिब्राहन कमीशन में चौदह साल केस लड़ा, वो देखा और ram mandir अब बनते देख रहे हैं। एक कार सेवक के तौर पर भी इन्होंने उस आंदोलन में भाग लिया और काफी लंबा दौर भी इन्होंने देखा है। तो तमाम आज जानकारी इसलिए साझा की और उन यादों को भी कुरेदा। लेकिन फाइनली ये देखिए ram mandir का जो मॉडल है, अगर मैं तस्वीर में दिखाऊं जो आया है इनके पास, वाकई एक बतौर कार सेवक और अपने जो धर्म की अगर उन्होंने बात की कि बाकी वो अहम है एक हिंदू धर्म के लिए, तो वो फाइनली इनका कहना है कि वो सपना पूरा होने जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट विनोद के साथ उमेश शर्मा, News18 चंडीगढ़।